नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। तिहत्तर साल के हुए प्रधानमंत्री narendra modi, धूमधाम से मनाया जा रहा pm modi का जन्मदिन, दुनिया भर से मिली बधाइयां। vishwakarma योजना लॉन्च, Yashobhoomi का उद्घाटन, जन्मदिन पर pm modi ने दिया जनता को गिफ्ट। संसद के विशेष सत्र से पहले दिल्ली में सर्वदलीय बैठक, कई बड़े एजेंडे पर चर्चा। सुबह नए संसद भवन में उपराष्ट्रपति धनखड़ ने फहराया तिरंगा, ओम बिरला भी रहे मौजूद। हैदराबाद में दो दिनों तक चली सीडब्ल्यूसी की मीटिंग हुई खत्म, एजेंडे पर मचा घमासान। sanatan dharma विवाद पर सहमी Congress, मीडिया में बयानबाजी से लेकर जनता से मिलने तक का आलाकमान ने दिया संदेश। रद्द हो गई INDIA गठबंधन की भोपाल रैली, Kamal Nath ने दी कैंसिल होने की जानकारी, आगे की तारीख को लेकर भी कोई खबर नहीं, बीजेपी ने कसा तंज। सनातन विवाद पर घिरे स्टालिन, कार्यकर्ताओं को भी अब चुप रहने की दी सलाह, Madras High Court ने भी स्टालिन को दे दिया झटका। आज खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात pm modi के जन्मदिन के सुपर सेलिब्रेशन की। आज हमारे देश के प्रधानमंत्री pm modi का जन्मदिन है। तिहत्तर साल के pm modi हो गए हैं। इस खास मौके पर देश और दुनिया के तमाम नेता उन्हें बधाई दे रहे हैं। हर कोई अपने अपने अंदाज में pm modi को जन्मदिन की बधाइयां दे रहा है। बीजेपी की तरफ से कई खास कार्यक्रम के आयोजन भी किए गए, तो वहीं प्रधानमंत्री narendra modi ने आज जन्मदिन पर देशवासियों को तीन बड़ी सौगातें दी हैं। प्रधानमंत्री ने द्वारका सेक्टर इक्कीस से Yashobhoomi द्वारका सेक्टर पच्चीस तक विस्तारित एयरपोर्ट एक्सप्रेस मेट्रो लाइन का लोकार्पण करने के बाद द्वारका सेक्टर पच्चीस में बने Yashobhoomi India International Convention and Expo Centre के पहले चरण का उद्घाटन किया। इसके बाद प्रधानमंत्री मोदी ने vishwakarma समाज के लिए PM Vishwakarma योजना भी लॉन्च की है। जन्मदिन तो pm modi का, पर वो गिफ्ट जनता को दे रहे हैं।
देखिए, जिस तरीके से अभी जन्मदिन मनाने के लिए पहले से तैयारी की गई थी, वो Congress और विपक्षी पार्टियों को ये समझना चाहिए कि जन्मदिन को भी जो अवसर होते हैं उस अवसर का उपयोग कैसे किया जाता है, ये इन लोगों को सीख लेनी चाहिए। प्रधानमंत्री narendra modi ने जन्मदिन के अवसर पर क्या प्लान किया? मेट्रो से जाना, उद्घाटन और एक बड़ी योजना जिस ओबीसी की बात विपक्षी पार्टियां करती है, हम तो ओबीसी और दलितों के संरक्षक हैं, हम उन्हीं की बात करते हैं, लेकिन काम कौन कर रहा है? pm modi ने जो ये योजना लॉन्च की है, तेरह हजार करोड़ रुपया, अट्ठारह वर्ग के लोग, यानी कि अट्ठारह समुदाय ऐसे हैं, जाति जिसको कहा जा रहा है, अभी जाति आधार पर ही रिजर्वेशन मिलता है इसलिए जाति कहा जा रहा है, लेकिन अट्ठारह वर्ग ऐसे जो vishwakarma यानी कि शिल्पकार, आर्टिस्ट, जिनके अंदर कोई हुनर है, उसके लिए योजना लॉन्च की गई है। और ये लोगों को दिया क्या जाएगा? पाँच सौ रुपया उस समय जब ट्रेनिंग किए जा रहे हैं, उसके बाद पंद्रह हजार रुपया के टूल्स दिए जाएंगे। ये तेरह हजार करोड़ में से समझ लीजिए कितने करोड़ लोगों को रोजगार का नया अवसर मिलेगा। लेकिन फिर भी ये जो विपक्षी पार्टियां हैं क्या कहती है, रोजगार के अवसर नहीं मिल रहे हैं, सरकार रोजगार नहीं दे पा रही है। अगर इन लोगों को रोजगार की परिभाषा का पता हो तब पता चलेगा कि रोजगार का मतलब आजकल सिर्फ सरकारी नौकरियां नहीं होती है। जो भी अपना काम कर रहा है, जीविकोपार्जन का साधन डेवलप कर रहा है, वो रोजगार कर रहा है। और यही pm modi का कमिटमेंट है, जिसको लेकर उनकी सराहना सिर्फ देश में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में होती है और पूरी दुनिया से बधाई भी मिल रही है।
बिल्कुल। अब बात अगली खबर की। कल से शुरू होने वाले संसद के विशेष सत्र से पहले आज दिल्ली में संसद पुस्तकालय भवन में सर्वदलीय बैठक बुलाई गई। सर्वदलीय बैठक में शामिल होने के लिए विपक्षी दलों के कई नेता भी पहुंचे। तो वहीं आज सुबह सुबह संसद के विशेष सत्र की शुरुआत से एक दिन पहले उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने नए संसद भवन के गजद्वार के शीर्ष पर राष्ट्रीय ध्वज फहराया। इस मौके पर ओम बिरला भी मौजूद रहे, साथ ही विपक्ष के कुछ नेता भी नजर आए। कल से संसद का विशेष सत्र शुरू हो रहा है। आज सर्वदलीय बैठक, क्या कुछ है मेन एजेंडा?
देखिए, एजेंडा जो है उसकी जानकारी ही सर्वदलीय बैठक में दी जाती है। और सर्वदलीय बैठक का मतलब यह है कि हम जो काम कर रहे हैं, संसद का काम है बिल पेश करना, पास करना, पारित करना, कानून बनाना। कानून बनाने में आप चर्चा कीजिए, लेकिन डिस्टर्ब मत कीजिए। डिस्ट्रप्शन जो है ये कई मुद्दों पर देश के लिए खतरनाक होती जा रही है। सरकार का यही कहना है कि आपको चर्चा करनी है, चर्चा कीजिए, हर चर्चा के लिए हम तैयार हैं। आप पहले ही प्रस्ताव पारित कर देते हैं। जैसे कांग्रेस वर्किंग कमेटी में ये कहा गया कि हम सरकार के तीन मुद्दों पर विरोध करने वाले हैं विशेष सत्र के दौरान। वन नेशन वन इलेक्शन, बिना किसी वजह के आप विरोध कर रहे हैं, क्योंकि वन नेशन वन इलेक्शन जो है वो पहली बार ऐसा नहीं हो रहा है, आपकी सरकार में हुआ और फिर से देश के संसाधन को बचाने का उपाय किया जा रहा है। यह बड़ी परिकल्पना है जो साकार होता है तो देश के लोगों को फायदा होगा। पहले ही विरोध किया जा रहा है कि इलेक्शन कमीशन के सर्विसेज में जो परिवर्तन करने के लिए बिल आएगा वो हम उसका समर्थन नहीं कर सकते। सरकार इलेक्शन कमीशन पर कब्जा करना चाहती है। ये जो परिवर्तन हो रहा है इसका मतलब है कि सरकार नहीं बल्कि व्यवस्था में परिवर्तन हो रहा है और विपक्षी पार्टियों का काम है चर्चा करना। संसद बना है लोगों को ये जानकारी देने के लिए कि जो बिल आ रहा है उस बिल का इंपैक्ट क्या पड़ेगा, लेकिन ये लोग डिस्टर्ब करने वाले एलिमेंट है। फिर से पहले ही तैयारी कर ली है कि हम विशेष सत्र का बाइकॉट करेंगे। जो भी मुद्दे हैं, एजेंडे हैं, वो तो यही चार पांच एजेंडे हैं कि कौन-कौन से कानून लाए जाएंगे, चंद्रयान मिशन पर बातचीत होगी और उसके साथ चर्चा इस बात की होगी कि अभी जी ट्वेंटी में हम लोगों ने जो सफलता हासिल की उसका इम्पैक्ट दुनिया भर में क्या पड़ा है और भारत की कितनी बड़ी भूमिका रही है।
जी, अब बात cwc meeting की। कांग्रेस वर्किंग कमेटी की हैदराबाद में चल रही मीटिंग खत्म हो चुकी है। इस दौरान 14 सूत्रीय प्रस्ताव पास किया गया, पर मीटिंग में कई बड़े-बड़े एजेंडे को लेकर घमासान की खबरें सामने आई हैं। सनातन पर डीएमके नेताओं की टिप्पणियों से बढ़ते विवाद के बीच कांग्रेस के कुछ नेताओं ने इस विषय पर सावधानी भरा रुख अपनाने और पार्टी से बीजेपी के एजेंडे में नहीं फंसने की अपील की है। इस मुद्दे पर राहुल गांधी ने भी अपनी राय दी है। तो वहीं सोनिया गांधी ने कांग्रेस नेताओं को मीडिया से दूर रहने की सलाह दी है। उन्होंने पार्टी के लोगों से कोई भी ऐसी टिप्पणी करने से बचने को कहा है जिससे कांग्रेस को नुकसान पहुंचे। मल्लिकार्जुन खड़गे ने अपने नेताओं को एकजुट रहने की सलाह दी है। दो दिनों तक चली मीटिंग पर क्यों घमासान की खबरें सामने आ रही है?
क्योंकि घमासान हुई है और जो ये लोगों का एजेंडा रहा, जितनी बातों पर चर्चा हुई, जो सलाह दी जा रही है, एक भी सलाह ऐसी नहीं है जिस पर कांग्रेस में सहमति बनेगी, क्योंकि कांग्रेस ऐसी पार्टी बन गई है जो अपने फायदे के लिए जो नेता है इसके वो किसी भी स्तर पर जा सकते हैं। और यही आधार रहा कि cwc की बैठक में अंतिम में ये बोलना पड़ा और ये बोलना पड़ा कि अनुशासन में रहें, सब एकजुट रहें, विवादित बयान न दें, लेकिन पता हो तब तो, क्योंकि नेचर में, प्रकृति में अंदर से जो इन लोगों को लगता है कि चुनाव में फायदा हमें क्या होगा, चुनाव में फायदा तभी होगा जब हिंदुओं को गलियाएंगे, मुसलमानों का समर्थन करेंगे। ये जो इनका नेचर है वो बदलने वाला नहीं है। साथ ही चुनाव में एकजुटता संभव नहीं। और दूसरी तरफ जो अभी वर्किंग कमेटी में चला है उसमें एक भाजपा इंपैक्ट दिखाई पड़ा। जो सबसे बड़ी बात है कि PM modi का इंपैक्ट भाजपा का इंपैक्ट है। Congress वर्किंग कमेटी की बैठक हैदराबाद में हुई और वहां पर पहली बार कांग्रेस ने निजाम से भारतीय सेना की जंग और जीत के लिए अपने आप का क्रेडिट लिया। ये घुसा रहे हैं बीच में जवाहरलाल नेहरू को। जवाहरलाल नेहरू और सरदार पटेल की ये बड़ी उपलब्धि थी। अरे भाई, जवाहरलाल नेहरू की उपलब्धि नहीं बल्कि सरदार पटेल की उपलब्धि थी, जिसे आप लोगों ने ये 60-70 सालों तक ऐसे इग्नोर किया कि उनके नाम पर कोई बड़ी योजना नहीं है, उनके नाम को लोगों के जहन में डाला नहीं गया। आज ये स्टैच्यू ऑफ यूनिटी कांग्रेस की बनानी चाहिए थी, आज PM modi बना रहे हैं उस नेता के लिए जो कांग्रेस के लिए समर्पित रहे। तो ये भाजपा का इंपैक्ट है कि आज हैदराबाद में ये निजाम के खिलाफ एक अपने रिजोल्यूशन में एक जिक्र कर रहे हैं। ऐसी कोई बड़ी बात तो वो कर नहीं सकते, मुसलमान नाराज हो जाएगा, लेकिन इतना इन लोगों को अक्ल आ गई है और ये हृदय परिवर्तन नहीं बल्कि डर के कारण हो रहा है।
जी चलिए अब नजर डालते हैं अगली खबर पर। भोपाल में होने वाली INDIA गठबंधन की रैली को लेकर नया अपडेट सामने आया है। Madhya pradesh के पूर्व सीएम Kamal Nath ने बताया कि गठबंधन की रैली रद्द हो गई है। हालांकि रैली के रद्द होने का कारण अभी तक सामने नहीं आया है। Kamal Nath ने कहा है कि रैली अब कहां पर होगी इसका फैसला आलाकमान करेगा। रैली रद्द होने पर सीएम शिवराज ने एक बार फिर विपक्ष पर पलटवार किया। सीएम ने कहा कि इन्होंने जो sanatan dharma का अपमान किया है उससे देश और Madhya pradesh की जनता के मन में रोष है। इनको डर था कि वो रोष कहीं प्रकट ना हो जाए, इसीलिए गठबंधन की एमपी में रैली को निरस्त कर दिया गया। क्या डर की वजह से इस रैली को निरस्त किया गया है?
डर तो है, ये बहुत बड़ा डर है और Kamal Nath के अंदर डर है। इसलिए Kamal Nath जब भी Madhya pradesh में कोई रैली कर रहे हैं, जनाक्रोश यात्रा निकाल रहे हैं, जितने भी बड़े-बड़े आयोजन हैं उसमें वो हिंदुत्व का प्रचार करते दिखते हैं। उनको इस बात से कोई लेना देना नहीं है कि कांग्रेस, सोनिया गांधी, राहुल गांधी, खड़गे ये क्या कर रहे हैं, पूरे देश के अंदर एंटी हिंदू बिहेवियर दिखा रहे हैं। लेकिन वो अपने प्रदेश में चाहते हैं कि हिंदुओं के साथ रहें और डर इस बात का था कि इस विवाद के बीच जो वो नेता आएंगे जिन्होंने सनातन का अपमान किया है, तो संभावना इस बात की है कि Madhya pradesh में इनका दाव उल्टा पड़ जाए। लेकिन एक और बड़ी बात है, वो ये है कि पहले प्रस्ताव जो लाया गया था कोऑर्डिनेशन कमेटी की बैठक से पहले, उसमें 5 जगह का जिक्र किया गया था कि हम एक बार 5 रैली के लिए वहां पर सहमति बनाएंगे, डेट बाद में फाइनल करेंगे। गुवाहाटी भी था, नागपुर भी था, पटना भी था, दिल्ली भी था और चेन्नई भी था, लेकिन इन पांच जगहों पर सहमति नहीं बनी। फिर भोपाल को चुना गया, आज भोपाल भी कैंसिल हो गया। मतलब न ये गठबंधन के अंदर कोई सहमति है और न ही किसी मुद्दे पर गंभीरता है। आप रैली को रद्द कर देते हो, पोस्टपोन नहीं कर रहे, रद्द कर रहे हैं, आगे की तारीख बताएंगे, तारीख कभी निर्धारित ही नहीं होगी, बताओगे क्या? मतलब विद्रोह तो है कांग्रेस के अंदर भी और गठबंधन के अंदर भी। ये कब विस्फोटक हो ये तो अभी समय बताएगा।
जी, आज की आखिरी खबर में बात सनातन विवाद पर फंसे स्टालिन की। तमिलनाडु सीएम एम के स्टालिन के बेटे और मंत्री udhayanidhi stalin की टिप्पणियों पर बहस छिड़ी हुई है। उन्होंने sanatan dharma को डेंगू, मलेरिया जैसी बीमारी बताया। इस पर राजनीतिक विवाद खड़ा हो गया है। तमाम बहस के बीच Madras High Court ने इसे लेकर एक बड़ी टिप्पणी की है। कोर्ट ने कहा है कि Free Speech Hate Speech नहीं हो सकती। कोर्ट ने कहा कि sanatan dharma शाश्वत कर्तव्यों का समूह है, जिसमें देश के लोगों, राजा, माता पिता और गुरुओं के प्रति कर्तव्य शामिल है। इसमें गरीबों की देखभाल करना भी शामिल है। इसे क्यों नष्ट किया जाना चाहिए? कोर्ट ने सनातन के खिलाफ हो रही बयानबाजी पर कड़ी प्रतिक्रिया दी है, जो स्टालिन के लिए बहुत बड़ा झटका है। क्या सनातन के खिलाफ बयान देकर स्टालिन बुरे तरीके से फंस चुके हैं?
दोनों तरीके से फंसे हैं, पॉलिटिकली भी उन्होंने खुद फंसा और फंसाया भी।
जी
स्टालिन ने जो विवाद पैदा किया उसी का असर है कि ये जो I N D I ये गठबंधन है वो भी बिखरा हुआ है। सबको लग रहा है कि अब इससे निकलने का रास्ता कहां से देखें, लेकिन स्टालिन को सबसे बड़ा झटका जो लगेगा वो कानूनी लगेगा। जो सख्त टिप्पणी Madras High Court ने की है, ये इशारा है कि अब स्टालिन अपने आप को मौलिक अधिकार के नाम पर नहीं बचा सकता। Hate Speech बड़ा मुद्दा है पॉलिटिशियन के लिए, जिस पर कई लोगों को सजा हो चुकी है, विधायकी गई है, सांसदी गई है और आगे चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध लगा है। अब स्टालिन इसीलिए परेशान है कि कानूनी पचड़े में हम उसी तरह फंस गए जैसे राहुल गांधी अवमानना के केस में, और जो जितने भी इन्होंने अपमान किए वो मानहानि के केस में फंसे हुए हैं। एक तारीख मिलती है, दूसरे पर हाजिर होना पड़ता है। उसी तरीके से महाराष्ट्र में, तमिलनाडु में, बिहार में, उत्तर प्रदेश में जितने केस दर्ज हुए हैं, स्टालिन उसमें भी फंसा है। और Madras High Court ने एक डायरेक्शन दे दिया कि अब इसी मामले की सुनवाई इसी तरीके से होगी और इसमें सजा तो Hate Speech की होगी, आप मौलिक अधिकार के नाम पर बच नहीं सकते।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही, पर आज अपने शो ब्लैक एंड व्हाइट में PM modi के बर्थडे स्पेशल पर चर्चा करेंगे, बताएंगे आपको कि आखिर क्यों PM modi नेहरू से है अलग। तो देखना ना भूले ब्लैक एंड व्हाइट, और देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।